क्या गाइज आपको भी इंग्लिश बोलने में words की प्रॉब्लम होती है, वोकैब्स की प्रॉब्लम होती है, आपको शब्द याद नहीं है गाइज। जब भी आप इंग्लिश बोलने की कोशिश करते हो तो आपके दिमाग में words नहीं आते इंग्लिश में। तो गाइज इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप जो डिक्शनरी होती है लेटर वाइज जो words लिखे होते हैं कि ए, ए लेटर में कितने सारे words है, बी लेटर्स में कितने सारे वर्ड है, सी लेटर्स में कितने सारे वर्ड है। तो इंग्लिश की दुनिया में जितने भी ये words है गाइज वो सारे के सारे आपको याद करने की जरूरत नहीं है। आज मैं आपको letter wise guys A letter से स्टार्ट कर रहा हूं और ये vocab series को लेके आ रहा हूं। मैं खाली आपको इंपॉर्टेंट words देने वाला हूं, इंपॉर्टेंट वोकैब्स देने वाला हूं जो आपको लर्न करनी है, और ऐसी vocab दूंगा जो डेली लाइफ में यूज की जाती है, राइट गाइज। सो आज मैंने गाइज ए लेटर में कुछ सिलेक्टेड words लिखे हुए, उसी तरह हर रोज मैं नया नया लेटर्स लाऊंगा, नए नए लेटर्स के words लाने वाला हूं और बहुत ही सिलेक्टेड words लाऊंगा, पंद्रह से बीस words लाऊंगा। That's it guys. Video बड़ा भी नहीं होगा, words भी बहुत कम होंगे। तो ऐसे करते करते हम vocab series को गाइज फिनिश करने वाले हैं। तो गाइज आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको रोज खाली इस वीडियो पे आना और रोज यहाँ से पांच से दस मिनट का जो वीडियो होगा उसे देखना है और अपनी vocab को इंप्रूव करना है, right guys. So without wasting our time let's get started. So basically guys अब होता क्या है कि हम अक्सर vocab को याद करना तो चाहते हैं, लेकिन इस दुनिया में कितनी सारी vocab है, तो आप कौन सी vocab याद करोगे आपको पता नहीं होता है। तो गाइज मुझे पता है, मैं इस फील्ड में कई सालों से, गाइज बोले ना कि कई सालों से मैं इसे पढ़ाने का काम कर रहा हूँ। So we know it very well कि कौन से words ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं और कौन से words लेस इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट। तो मैंने गाइज उसके हिसाब से एक रिसर्च करके कुछ सिलेक्टेड words निकाले हैं। आपको मैं याद भी कराऊंगा, आपको याद भी नहीं करने हैं। बस आपका काम इतना होगा, रोज वीडियो को देखना है और हाँ नोट और पेन लेके बैठना है गाइस। जो मैं यहाँ पे words लिखवा रहा हूँ उसे आपको बस नोट करते जाना है, that's it, right guys. So आइए guys one by one word करके हम पढ़ते हैं और याद करने की साथ साथ में कोशिश करते हैं, जबकि याद तो नहीं करना है, हमें समझना है हर एक वर्ड को। सो पहला वर्ड है गाइस, पहला वर्ड मैंने क्या लिखा है, A S K. A S K यानी होता है आस्क, और आस्क का मतलब होता है पूछना, राइट। जैसे कि you can ask me anything, what he will ask to you tomorrow. तो आस्क यानी होता है पूछना। दूसरा वर्ड है A D M I R E, यानी होता है एडमायर। क्या होता है, इसको क्या पढ़ा जाता है, एडमायर। एडमायर का मतलब होता है प्रशंसा करना, प्रशंसा करना, प्रशंसा यानी गाइस तारीफ करना, इसको हम क्या बोलते हैं, एडमायर, राइट। इसका एक और वर्ड है एप्रिशिएट, वो भी आप बोल सकते हो। एक और वर्ड है प्रेज। तो तीन वर्ड है गाइस प्रशंसा करने के लिए, एडमायर, एप्रिशिएट एंड प्रेज। फिलहाल आपको एडमायर याद रखना है, ओके। सेकंड वर्ड है गाइस क्या है, एक्सेप्ट। क्या लिखा हुआ है, एक्सेप्ट। अब ध्यान से सुनना, इसको पढ़ा जाता है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट यानी होता है स्वीकार करना, स्वीकारना या स्वीकार करना। मतलब जब भी गाइस आपका कोई डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट करता है या फिर आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा हम किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते तो क्या होता है वो एक्सेप्ट करते हैं हमारी रिक्वेस्ट को, तो ये वाला वर्ड यूज करते हैं accept, right. I will accept it, मैं इसे एक्सेप्ट नहीं करूंगा तो I will not accept it. Okay, चौथा वर्ड है गाइस एडमिट। क्या लिखा हुआ है? एडमिट। एडमिट का मतलब भी होता है गाइस क्या, कहीं ना कहीं होता है स्वीकार करना, या फिर होता है गाइस मानना, राइट, या फिर होता है स्वीकार करना, राइट, कि मैं मेरी गलती को मानता हूं, तो आप क्या बोलोगे, I admit it, right. अच्छा, कई बार हॉस्पिटल में जब एडमिट होते तब भी यही वर्ड आता है कि वो एडमिट है, तो ही is admitted, right. अगला वर्ड है गाइस अराइव। क्या लिखा हुआ है? अराइव। अराइव का मतलब होता है आना। जनरली ट्रेन के लिए यूज होता है ये वर्ड जनरली, क्योंकि जनरल आने के वे में आता है कम, कम यानी होता है आना। लेकिन जब ट्रेन की आप बात करते हो अराइव, तो आप क्या बोलते हो आने के सेंस में, वहाँ पे कम बोलना अच्छा नहीं लगता है, वहाँ पे बोलते हैं हम arrive. For example the Rajdhani Express will arrive at nine o'clock on this platform. तो अराइव यानी होता है आना, पहुंचना एक तरह से। दूसरा है अट्रैक्ट। अट्रैक्ट यानी गाइस आकर्षित करना, राइट, आकर्षित करना। फॉर एग्जाम्पल मुझे बोलना है the building was very beautiful and it was attracting everybody, right. Okay, so attract यानी आकर्षित करना। सेकेंड वर्ड है गाइस आंसर। आंसर का मतलब होता है उत्तर देना। आंसर यानी होता है उत्तर, जवाब देना। कुछ लोग समझते हैं आंसर का मतलब उत्तर ही होता है, गाइस वो तो होता ही है, लेकिन ये एज अ वर्ब भी यूज होता है। आंसर का मतलब होता है जवाब देना, उत्तर। हम बोलते हैं ना मुझे उत्तर दो, तो मैं बोलूंगा आंसर मी, राइट। ओके, अगला वर्ड है गाइस क्या लिखा हुआ? अग्री। अग्री, अग्री यानी क्या होता है? तो अग्री यानी होता है मानना, लेकिन किस तरह से मानना? एक है एडमिट यानी होता है स्वीकारने के सेंस में मानना, लेकिन अग्री का मतलब होता है आप मानते हो इस चीज को, तो do you agree, आप सहमत हो। एक वर्ड है गाइस हिंदी में, एग्जैक्ट वर्ड कौन सा है? सहमत होना, राइट। क्या आप इस बात से सहमत हो? तो do you agree with this. So agree का मतलब होता है एग्जैक्टली क्या वर्ड आता है? सहमत होना। दूसरा है गाइस अनाउंस। अनाउंस का मतलब होता है क्या? तो कोई चीज को बोलते हैं ना कि किसी चीज की घोषणा करना, राइट, मतलब डिक्लेयर करना एक तरह से। अनाउंसमेंट हुई आज बहुत बड़ी ऑफिशियल कोई अनाउंसमेंट होती है तो वो क्या जाती है गाइस, अनाउंस के सेंस में आता है। तो अनाउंस यानी होता है घोषणा करना। ये वर्ड सुना होगा आपने, बिग अनाउंसमेंट, यानी बहुत बड़ी घोषणा आज गवर्नमेंट ने की है, राइट। आगे वर्ड लिखा हुआ है अपॉइंट। अपॉइंट का मतलब होता है गाइस नियुक्त करना।
अब नियुक्त करना समझ में नहीं आ रहा है ना, तो मैं आपको बता रहा हूँ, जब बड़ी बड़ी कई कॉर्पोरेट वर्ल्ड में ये वर्ड यूज होता है अपॉइंट, राइट, तो बोलते हैं ना कि इस पोस्ट पे किसे अपॉइंट किया जाएगा, तो किसी खाली जगह को, किसी पोस्ट को भरना, किसी पोस्ट पर किसी को नियुक्त करना, हायर करना, रखना जॉब पे, तो उसको बोलते हैं appoint, right. Who will appoint this या who will be appointed on this post, right. आपने ये सुना होगा अपॉइंटमेंट। गाइस, क्या हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं या किसी बड़े एमएनसी बोलते हैं ना, किसी भी इंसान एक बड़ी पर्सनालिटी से मिलने जाते हैं, तो हमें वहाँ पे जाने से पहले अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, ये वर्ड आपने सुना होगा। तो मेन वर्ड कौन सा होता है? अपॉइंट। अपॉइंट यानी होता है नियुक्त करना, किसी जगह पर किसी जॉब को, किसी जॉब पर किसी पोस्ट पे रखना, राइट, ओके। दूसरा है गाइस अरेंज करना। अरेंज करना यानी व्यवस्थित होना करना। क्या अरेंज यानी जैसे बोलते हो ना कि मैं अरेंज कर दूंगा, यानी एक तरह से क्या वर्ड बोलोगे आप गाइस अरेंज को, यानी सुव्यवस्थित करना, राइट। मतलब व्यवस्थित तो है लेकिन कैसा व्यवस्थित करना। ओके गाइस, हिंदी में कुछ आगे पीछे मैंने लिखा हुआ है, व्यवस्थित करना इसका मतलब होता है क्या, व्यवस्थित करना। तो अरेंज का मतलब होता है व्यवस्थित करना। जैसे मान लो चीज़ें घर में बिखरी हुई है तो आप बोलते हो ना कोई बात नहीं, आप जाओ, I will arrange it, right, मैं इसे अरेंज कर दूंगा। तीसरा वर्ड है गाइस अवॉइड। अवॉइड का मतलब होता है टालना, टालना। जैसे मैं बोलूँ कि आपको बाहर का खाना टालना चाहिए तो हम क्या बोलेंगे, you should avoid outside food, oily foods, okay, you should avoid making arguments. तो अवॉइड का मतलब होता है टालना, छोड़ना, परहेज करना एक तरह से। दूसरा ऐड। ऐड यानी होता है गाइस ऐड करना किसी चीज़ में, राइट। जैसे मुझे बोलना है कि आप अपने आंसर में इसे ऐड कर सकते हो, तो you can add this thing in your answer. आप अपनी पर्सनालिटी में इसे ऐड कर सकते हो, you can add this value, add this thing in your personality. फिर उस तरह से दूसरा वर्ड आता है गाइस एडजस्ट करना। एडजस्ट करना यानी बोलते हैं ना कि हमको कई बार क्या होता है एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट सुना होगा आपने, टेक्निकली भी ये वर्ड बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेमस है एडजस्टमेंट। जब आप किसी बैंक में या क्रेडिट कार्ड का अमाउंट की बात करते हो तो कुछ अमाउंट ऐसा होता है जो एडजस्टमेंट अमाउंट होता है, जो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाता है। तो एज अ वर्ब क्या यूज होगा, एडजस्ट करना यानी, राइट, जैसे कंफर्टेबल फील करना, we are not feeling comfortable actually, हम कंफर्टेबल नहीं है feel, but still we are trying to be comfortable over there, मतलब एडजस्ट करना। दूसरा है गाइस अटेम्प्ट। ये वर्ड आपने सुना होगा एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये वर्ड आता है गाइस अटेम्प्ट। जैसे उसका बोलते हैं कि उसने एग्जाम दी एक बार, तो मैं बोलूंगा ही अटेम्प्ट वंस या वन टाइम, राइट। मैं एक बार एग्जाम दूंगा तो मैं लिखूंगा I will attempt once. तो अटेम्प्ट यानी होता है एग्जाम देना, एक तरह से एग्जाम में बैठना, राइट गाइस। तो गाइस जो लेटर एक से स्टार्ट होते हैं ना, ऐसे कितने words मैंने आपको बताया आज, पंद्रह वर्ड। अब ऐसा नहीं कि पंद्रह वर्ड ही है Letter A में, लेकिन मैंने आपको वो वर्ड बताया जो रेगुलर लाइफ में डेली यूज words जो रोज यूज किए जाते हैं वो सारे words मैंने बताए। तो आपको क्या करना है, इतने ही words को लर्न करना है, दैट्स it guys, right. कल जब हम मिलेंगे तो कल गाइस हम बात करने वाले Letter B की।
क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको सारे के सारे Letter ये बताओ जो यूजफुल नहीं है, राइट, वरना सीरीज बहुत लंबी हो जाएगी और वो यूजलेस बन जाएगी गाइस सीरीज। तो I don't want make it useless, I want to make it like you know powerful series for you, कि आपको कम समय देना पड़े और ये words की जो प्रॉब्लम है आपकी ये सॉल्व हो जाए, right guys. So guys I hope आपका आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, and if you have any query then you can comment me in the comment box. Thanks for watching, thank you.